हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे Chicken Jhatpat. नाम से तो आप लोग समझ ही चुके होंगे कि ये रेसिपी फटाफट तैयार होने वाली है। नॉर्मल Salan से थोड़ा हट के रहेगा। ये देखिए, इस तरह से इसकी रिच थिक ग्रेवी रहेगी, मीडियम थिक ग्रेवी रहेगी, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है। ये देखिए, इस तरह से ये बनने के बाद दिखेगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से आसानी से इसे बनाया बना सकते हैं। इसके लिए लगने वाले इंग्रेडिएंट्स हम देखेंगे। चिकन लिया हमने 1 kg, काली मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, दही, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, गरम मसाला पाउडर घर में बनाया हुआ है, धनिया पाउडर, कलर वाली लाल मिर्च की बुकटी, हल्दी पाउडर, तीखी लाल मिर्च का बुकटी, प्याज अदरक लहसुन का पेस्ट, क्रीम, घर में निकाली मलाई है ये, आप फ्रेश क्रीम ये ले सकते हैं। टमाटर की प्यूरी है, 3 टमाटर को थोड़ा पानी डाल के हमने पीस लिया है। और ये गार्निशिंग के लिए हरा धनिया, नींबू और ये छोटी वाली ऑरेंज और रेड मिर्च। ये लौंगी मिर्ची की भी बाप होती है तीखेपन में। ये पेड़ पर उल्टी उगती है, नीचे से ऊपर की तरफ जाती है। इसे हम खाएंगे नहीं, बस गार्निशिंग के लिए रखेंगे। और ये chicken masala पाउडर, ये देखिए, ये काउंटिंग कर रहे हैं, ठीक है। इतने इंग्रेडिएंट्स से बनने वाली रेसिपी फटाफट चिकन बनेगी। 3 चम्मच हम इसमें ये ऑयल डालेंगे, ये वाले स्पून 3। अगर आपको तरी कम लगती है, अगर आप ज़्यादा ऑयली नहीं खाना चाहते हैं, ज़्यादा ऑयल नहीं पसंद करते हैं, तो आप 1 से 1.5 चम्मच लीजिए, सफिशिएंट रहेगा। ये देखिए, हम इसमें ऐड कर रहे हैं सबसे पहले 3 चम्मच तेल। तेल थोड़ा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। 4 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें जाएगा। इस पेस्ट को अच्छी तरह हम भून लेंगे। पेस्ट अच्छा सा भून जाए तब हम इसमें चिकन ऐड करना होगा। पहले हम पेस्ट को अच्छी तरह भून लेंगे। अब देखिए, हम इसमें डाल रहे हैं चिकन।
सारा चिकन ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से चला लेंगे ताकि मसाला जो है, अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो चिकन पर कोट हो जाए और चिकन अच्छी तरह गलना शुरू हो जाए। ये देखिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कोट हो चुका है। हमने इसे 5 मिनट के लिए ढककर पकाया था। ये देखिए इसका थोड़ा चिकन का पानी भी छूट चुका है और कलर भी हल्का चेंज हो चुका है, मतलब चिकन गलना शुरू हो गया, बॉयल होना शुरू हो गया है। हमें चिकन को ज़्यादा नहीं गलाना है, वरना जब हम मसाले वगैरह डाल के इसे चलाएंगे तो ये चिकन के पीसेस सारे फूट जाएंगे। इस तरह से हमें हल्का हल्का सा बस पकाना है चिकन को। ये देखिए इस तरह से बस। देखिए फिर हमने ढक करके 5 मिनट इसे हल्का सा गला लिया था। चिकन ने अच्छा खासा पानी छोड़ दिया है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने अलग से साइड से थोड़ा सा ऑलरेडी देखिए इतना इसको पका लिया, हल्का सा बादामी करके। ठीक है, हम चिकन में अगर प्याज कच्चा ऐड कर देते तो वो पानी छोड़ देता था और इसे गलने में चिकन को काफ़ी टाइम लगता था। ये देखिए, और प्याज इतना लाल नहीं हुआ होता चिकन डालने के बाद, वो उसका एक फ्लेवर मुंह में आया होता। ठीक है, इसके लिए हमने इसे साइड से हल्का सा थोड़ा सा तेल में गर्म कर लिया। इस तरह से आप भी हल्का गोल्डन उसको फ्राई कर लेंगे तेल में। उसके बाद अलग से फिर इसमें ऐड करेंगे। अब हम प्यूरी डाल रहे हैं टमाटर की, टमाटर का पेस्ट जो हमने तैयार किया था। अब हम इस पर सारे मसाले डालेंगे, उसके बाद इसे मिक्स करेंगे, वरना चिकन के पीसेस फूटना शुरू हो जाएंगे। देखिए Chicken Masala मैं 1 टेबलस्पून डाल रहा हूँ। आप 1 केजी में एक पैकेट ले सकते हैं, एक पैकेट पूरा डाल सकते हैं। नमक आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। मेरे अंदर का शेफ जाग चुका है, इसके लिए मैंने हाथ से ही इसे नमक को डाला है। ठीक है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। ब्लैक पेपर पाउडर ऑलमोस्ट 1 चम्मच डालेंगे आप। गरम मसाला पाउडर 1 छोटा चम्मच, 2 पिंच 3 पिंच काफ़ी रहेगा। धनिया पाउडर ऑलमोस्ट 1.5 चम्मच।
कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच, वही कलर वाली मिर्च जो आपको बताया था। हल्दी 1 चम्मच, तीखी लाल मिर्च का पाउडर 1 चम्मच। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरह मिलाएंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से धीरे धीरे करके इन सारे मसालों को हम मिलाएंगे काफ़ी जेंटली, ताकि चिकन के पीसेस भी ना फूटे और सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये देखिए अब हम इसे थोड़ा ढककर पकाएंगे। बस 5 मिनट के लिए हमें ढककर पकाना है। ये देखिए तेल ऊपर आना शुरू हो गया है, मतलब हमारे मसाले भी अच्छी तरह से भुन गए। ये देखिए इस तरह से सारे मसाले अच्छे से मिक्स भी हो गए और अच्छी तरह से ये Salan का मसाला हमारा भुन भी रहा है। ये देखिए बबल्स आ गए हैं। अब हम इसमें जो दही है वो ऐड कर रहे हैं, ऑप्शनल है, दही डालिए ना डालिए। टमाटर का पेस्ट हमने डाला है, वो खट्टा ही होता है, फिर भी हमने 2 चम्मच दही यहाँ पर डाल दिया है। हल्का हल्का सा हमें दही को मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए मसाला ऑलमोस्ट हमारा Salan बनके रेडी है। फिर से हमने इसे 5 मिनट के लिए ढक दिया था। अब देखते हैं। ये देखिए अब हम इसमें चिकन को निकालेंगे सर्व करने के लिए। Salan हमारा रेडी है, देख सकते हैं तरी फर्स्ट क्लास आई है। चिकन अच्छी तरह बॉईल हो चुका है। अब हम जो मलाई थी हमारी क्रीम, वो इस पर ऊपर से ऐड कर रहे हैं गार्निशिंग के लिए, क्योंकि खाना 3 तरीक़ों से खाया जाता है, आँख से देख करके, नाक से खुशबू ले करके और ज़बान से टेस्ट ले करके। ठीक है, तो टेस्ट के साथ साथ खाना दिखना भी अच्छा चाहिए। इस तरह से उसकी गार्निशिंग होनी चाहिए। ये देखिए वही Salan है, सिंपल Salan है, लेकिन गार्निश होने के बाद ये देखिए उसका कितना लुक बढ़ जाता है। ये देखिए इस तरह से।